नमो नमः। एक बार आपका फिर से स्वागत है हमारे YouTube channel Sanskrit point पर। आज हम जिस विषय पर बात करेंगे वो है ब्राह्मण ग्रंथों का वर्ण विषय, जो कि हम पिछले वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं, परंतु कुछ यदि रह गया है तो वो आज क्लियर हो जाएगा। और साथ ही साथ सामवेद और अथर्ववेद के ब्राह्मण ग्रंथों के बारे में आज हम चर्चा करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। देखिए, ब्राह्मण ग्रंथों का वर्ण विषय यदि हम उस पर चर्चा करें तो क्या है? वाचस्पति मिश्र के अनुसार ब्राह्मण ग्रंथों का वर्ण विषय निरुक्ति, मंत्रों का विनियोग, अर्थवाद और विधि है। वर्ण विषय की दृष्टि से ब्राह्मण ग्रंथों के तीन भाग है। कौन कौन से? विधि, अर्थवाद और उपनिषद, जिनका वर्णन इस प्रकार है। विधि का अर्थ है नियम या सिद्धांत। इस भाग में यज्ञ अनुष्ठान संबंधी विधियों का वर्णन है। तत्पश्चात उससे प्राप्त होने वाले फल का भी निरूपण किया गया है। दो, दो विधियां होती है। कितनी होती है विधियां? दो प्रकार की होती है। एक है, ये हम पिछली वीडियो में बात कर चुके थे, आप फिर से ध्यान दे लीजिए। अप्रवर्त प्रवर्तनम, जो यज्ञ ना करने वालों को यज्ञ करने के लिए प्रेरित करती है। और दूसरी क्या है? अज्ञात ज्ञापनम, जो अज्ञात का ज्ञान करवाती है। विधि वाक्य धर्म के लिए प्रमाण माने गए हैं। ठीक है, अब बात करते हैं अर्थवाद की। अर्थवाद का अर्थ है प्रशस्तिपूर्ण व्याख्या। ये हम पहले ही चर्चा कर चुके हैं। ये व्याख्यात्मक अंश है। यह भाग बतलाता है कि अमुक यज्ञ करने से अमुक फल की प्राप्ति होगी। ये क्या है? अर्थवाद के द्वारा हमें पता चलता है। इसमें आख्यानों द्वारा गूढ़ से गूढ़ अर्थों को समझाया गया है। फिर बात आती है उपनिषद की। अब उपनिषद क्या है? उपनिषद में ब्रह्म तत्व के बारे में विचार किया गया है। शाबर भाष्य में ब्राह्मणों के प्रतिपाद्य विषय के रूप में विधि के अंगभूत कुल दस वस्तुओं का उल्लेख किया गया है, परंतु इनमें विधि विनियोग हेतु अर्थवाद, निरुक्ति तथा आख्यान की ही प्रधानता है। इनमें से भी विधि सर्वप्रमुख है। क्या कहा है कि विधि सर्वप्रमुख है। यहाँ पर देखिए आप, ये क्या है, इसके दस वस्तुएं हैं जिनका उल्लेख किया गया, उसमें सबसे इंपॉर्टेंट क्या है? विधि। अब हम बात करते हैं सामवेदीय ब्राह्मण ग्रंथ की। देखिए, जो सामवेदीय ब्राह्मण ग्रंथ है उसमें जो सबसे महत्वपूर्ण वो, वो कौन सा है? पंचविश ब्राह्मण। नाम से ही पता चल रहा है, पंचविश अर्थात पच्चीस। ठीक है, इसको तांड्य और प्रौढ़ महाब्राह्मण भी कहते हैं। इसमें 25 अध्याय हैं। कितने अध्याय हैं? 25। याद रखिएगा, 25 से कि पंचविश 25 अध्याय हैं। और 25 अध्याय जिस ब्राह्मण ग्रंथ में वो कौन से के अंतर्गत आता है? वो आता है सामवेद के अंतर्गत आता है।
इसका प्रमुख विषय सोमयाग है। एक दिन से लेकर अनेक वर्षों तक चलने वाले यज्ञों का इसमें वर्णन है। इस ब्राह्मण का सबसे महत्वपूर्ण अंग वातस्तोम है। इसके द्वारा भ्रष्टों को शुद्ध करके ब्राह्मण वर्ग में सम्मिलित किया जाता है। ठीक है, वात्य स्तोम, इसका मतलब क्या है? वात्य अर्थात भ्रष्ट, और भृत्यों को क्या, भ्रष्टों को क्या करना है इसमें? शुद्ध करके ब्राह्मण वर्ग में सम्मिलित किया जाता है। फिर आता है षड्विश। षड से पता चल रहा है हमें षड्विश से कि ये छब्बीस है और इसमें क्या है? छब्बीस अध्याय है। यह केवल नाम से ही स्वतंत्र ग्रंथ है, वास्तव में यह पंचविश ब्राह्मण का परिशिष्ट ही है। षड्विश ब्राह्मण के अंतिम छह अध्याय ही अद्भुत ब्राह्मण के नाम से प्रसिद्ध है। यदि आपसे परीक्षा में पूछ लिया जाए अद्भुत ब्राह्मण किसको कहते हैं, तो किसको कहते हैं? षड्विश को, षड्विश ब्राह्मण ग्रंथ को कहते हैं, परंतु उसके कौन से अध्याय? अंतिम छह अध्याय। इसमें उत्पातों की शांति का वर्णन है। जो भी उत्पात चल रहे हैं उन सब की शांति का वर्णन किसमें है? षड्विश ब्राह्मण ग्रंथ में। फिर हमारा जो आता है वो कौन सा है? छांदोग्य ब्राह्मण। इसमें दो प्रपाठक है जो आठ खंडों में विभक्त हैं। इसके मंत्र ब्राह्मण भी कहे जाते हैं। आपको बता दिया जाए कि सामवेद में कितने ब्राह्मण ग्रंथ हैं? नौ ब्राह्मण ग्रंथ हैं मुख्य जो है, ठीक है, मतलब नौ ब्राह्मण ग्रंथ किसके हैं? सामवेद के हैं। आगे बात करते हैं, आगे कौन सा है? आगे आता है हमारा सामविधान ब्राह्मण। इसके अंतर्गत कृच्छ, कृच्छ अति कृच्छ आदि व्रतों, पुत्र ऐश्वर्य की प्राप्ति के लिए अनेक प्रकार के अनुष्ठानों का वर्णन किया जाता है। इसके अंत, इसके अतिरिक्त इसमें तीन प्रकरण हैं। सामविधान, जो सामविधान ब्राह्मण है उसमें कितने हैं? तीन प्रकरण हैं। आर्ष ब्राह्मण, फिर कौन सा था? आर्षीय ब्राह्मण, इसमें भी तीन प्रपाठक है। यह सामवेद की आर्षानुकर्मणी का कार्य करता है। अब देखिए इसके बाद आता है हमारा देवता अध्याय ब्राह्मण ग्रंथ। किसका अध्याय, किसका ब्राह्मण ग्रंथ है ये? सामवेद का। और क्या है इसमें, क्या होता है? देवताओं तथा छंदों का विवेचन इसमें प्रचलित होता है। यह तीन खंडों में विभक्त है। देवता अध्याय ब्राह्मण ग्रंथ जो है वो कितने अध्याय खंडों में विभक्त है? तीन में। आगे चलते हैं, आगे बात करते हैं। आगे आता है संहितोपनिषद ब्राह्मण। इसमें सामगान पद्धति का वर्णन किया गया है। फिर आता है वंश ब्राह्मण। यदि परीक्षा में आ जाए, ये अधिकतर आता है, आपको ऑप्शन दे दिए जाएंगे, ये ब्राह्मण ग्रंथ, ये ब्राह्मण ग्रंथ, ये ब्राह्मण ग्रंथ और ये ब्राह्मण ग्रंथ, इसमें से कौन सा क्या है?
सामवेदीय ब्राह्मण ग्रंथ नहीं है। यदि आपको नो के नो, क्यों नो? क्योंकि नो ही ब्राह्मण ग्रंथ क्या है? सामवेद के हैं। यदि आपको वो नो नाम याद रहेंगे तो आपको पता होगा कि इसमें से कौन सा ब्राह्मण ग्रंथ नहीं है सामवेद का। ठीक है, फिर आता है हमारा कौन सा आता है? अभी हम बात कर रहे हैं वंश ब्राह्मण ग्रंथ की। इसमें सामवेद के गुरुओं की वंश परंपरा का वर्णन है। फिर जैमिनीय ब्राह्मण, इसमें यागानुष्ठानों का वर्णन है, इसे तवल्लकार ब्राह्मण भी कहा जाता है। यदि आपको दे दिया जाए तवल्लकार ब्राह्मण ग्रंथ किस वेद का है, आप हो जाएँगे कंफ्यूज। क्यों? क्योंकि आपने तो नाम पढ़ा है जैमिनीय ब्राह्मण, लेकिन जैमिनीय ब्राह्मण को ही क्या कहते हैं? तवल्लकार ब्राह्मण ग्रंथ कहते हैं। ठीक है, बात करते हैं अथर्ववेद की। जो अथर्ववेद है इसमें मात्र एक ब्राह्मण ग्रंथ है। कितनी अच्छी बात है कि आपको सिर्फ एक ही याद करना है नाम, कौन सा है वो? गोपथ ब्राह्मण। अथर्ववेद का यह एकमात्र ब्राह्मण ग्रंथ उपलब्ध है। इसके ऋषि कौन है? गोपथ। नाम से ही हमें पता चल रहा है गोपथ ब्राह्मण गोपथ ऋषि के द्वारा है। दो भागों में विभक्त है, पूर्व गोपथ और उत्तर गोपथ। जिस तरह हमारा, अम, मेघदूत है उसका क्या है? उत्तर मेघदूत, और एक होता है हमारा पूर्व मेघदूत। जैसे वो दो क्या है भागों में विभक्त है, वैसे ही यहाँ पर भी गोपथ ब्राह्मण जो है वो क्या है? पूर्व गोपथ और उत्तर गोपथ। पूर्व गोपथ में पांच अध्याय हैं। इसमें ओंकार का वर्णन, ब्रह्मचर्य का कर्तव्य, ऋत्विजों के कार्य, संवत्सर, सत्र, पुरुषमेध, अश्वमेध, अग्निहोत्र आदि प्रसिद्ध यज्ञों का वर्णन है। उत्तर गोपथ जो है उसमें छह अध्याय हैं। विभिन्न यज्ञों का और आख्यायिकों का वर्णन इसी में मिलता है। उम्मीद करते हैं वैसे आपको सभी कुछ समझ में आया होगा। यदि आपको कोई भी प्रश्न हो तो आप हमसे बेफिक्र होकर के कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और जहाँ तक आपको याद होगा, ब्राह्मण ग्रंथों पर जो ऑप्शनल एमसीक्यूज की वीडियो है वो हम बनाकर डाल चुके हैं, आपने देखी होगी। उसमें बहुत सारे प्रश्न हैं जो अधिकतर परीक्षा में पूछे जाते हैं। हम उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, आप चाहे तो उसे भी देख लीजिएगा। ठीक है, अब आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, यहाँ शॉर्टकट में लिखा है। वैसे तो वो ऊपर जो बुक का है वो भी बहुत शॉर्टकट में था, आप उसे भी पढ़ करके उसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, परंतु यदि आप इससे चाहें तो आप इससे ले लीजिए और आसानी रहेगी। ठीक है।
हम्म यहाँ पर देखिए एक दो चीजें एक्स्ट्रा लिखी हैं पहले से ज्यादा, जैसे कि वंश ब्राह्मण जो हमारा है वो क्या है, सामवेदी ग्रंथों में अत्यंत लघु ग्रंथ है, ये बात पीछे नहीं आई थी, ठीक है। और भी एक दो चीजें कुछ नहीं होंगी वो आप देख लीजिएगा। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी। यदि कोई प्रश्न हो तो आप हमसे पूछ सकते हैं। और आज आपका जो सवाल है वो ये है कि पंचविश ब्राह्मण ग्रंथ में कितने अध्याय हैं, और साथ ही साथ आपका जो दूसरा प्रश्न है वो ये है कि अद्भुत ब्राह्मण ग्रंथ किसे कहते हैं। ठीक है, उम्मीद करते हैं आप इसका सही जवाब देंगे। आपका दिन शुभ हो, धन्यवाद।